प्यारे बच्चों आज हम लोग एनिमल वर्ल्ड यानि यूँ कहें तो जानबरों के संसार के बारे में जानेंगे प्यारे बच्चों इसमें हम लोग आज जानबरों के रख रखाओ उनके रहन सहन उनकी आदतों और उनके बेभारों के बारे में जानेंगे प्यारे बच्चों आज देखते हैं कि इंट्रोड़क्शन में हम लोगों को इनिमल वर्ल्ड में जो कुछ पढ़ना है वो क्या है कहता है animal kingdom, ध्यान रखे, kingdom का मतलब सामराज होता है और animal kingdom यानि जानवरों का सामराज is very large and constitute all big and small animals which are found on land, in water and in air कहता है जानवरों का जो सामराज है is very large, मतलब यह बहुत बड़ा है and constitutes और इसमें सामील है, क्या सामील है प्यारे बचों? यहां देखे लिखा है all big, सभी बड़े and are small animals और सभी छोटे जानवर which are found जो पाए जाते हैं online यानि भूमी पर in water, जल में and in air और हवा में कहता है animals are found in deserts, जानवर जो है deserts में भी पाए जाते हैं polar region, धुर्वय परदेश, mountains, पहाड़ो पर and also in deep oceans और समुदर की गहराईयों में भी पाए जाते हैं they have some special adaptation that help them to live in these places कहता they have उनके पास होती है क्या होती है some special adaptation यारी कुछ निश्चित अनुकूलन होती है that help जो उन्हें मदद करती है to live in these places, इन जगों पर रहने में प्यारे बच्चों, अब हम लोग जानते हैं कि animal habitat क्या है कहता है, the area जग वहरा पार्टिकूलर एनिमल्स जहां खास जानवर lives naturally प्राकृतिक रूप से निवास करते हों it's called its habitat, तो हम उन्हें उनका habitat करते हैं प्यारे बच्चों, यहां लिखा है, the area वहरा पार्टिकूलर एनिमल्स निश्चित जाने का मतलब है कोई भी जानवर जो प्राकृतिक रूप से कहीं भी निवास करता हो हम उसे उसका habitat कहेंगे अब थोड़ा सा example के आधार पर हम समझते हैं प्यारे बच्चों मचलियां जो है, वो जल में रहती है तो उनके पास भी कुछ खास अनुकुलन होती है जैसे आपने देखा होगा कि मचलियों के सरीर के उपर सलक होते हैं तैलिया आवरन होते हैं जो उन्हें क्या करता है वाटर रिसिस्टेंट बनाता है ताकि वो जल में रह सकें प्यारे बच्चों धुर्बिय परदेश में धुर्बिय भालू रहते हैं जिनके सरीर के यानि फर के नीचे क्या होता है वसा की परत होती है जो उन्हें खास रूप से पोलर छेत्र में रहने के लिए धुर्बिय छेत्र में रहने के लिए सक्षम बनाती है आगे कहता है प्यारे बच्चों सम एनिमल्स यानि कुछ जानवर live in forest और बहुत सारे जो हैं तालाबों में, रिवर यानि नदियों में, लेक, जीलों में और ओसेंस यानि समुद्रों में रहते हैं, महासागरों में रहते हैं. काता है, बहुत सारे संख्या में जानबर जो हैं, वो जमीन के नीचे भी बास करती हैं, जैसे आपने देखा होगा, चुहा जमीन के नीचे रहता है, सांप जमीन के नीचे रहता है, बहुत सारे जानबर बच्चों जमीन के नीचे भी निबास करते हैं. There are five main habitats where animals live करता है, मुख्य रूप से पांच प्रकार के habitat हैं, आवास हैं, जहां जानवर प्राक्रितिक रूप से निवास करते हैं, जैसे देजार उसमें से है, जंगल है, मरुभूमी है, धुर्वे परदेश है, मौन्टेंस है, और जल है जिसमें मीठा जल भी आता है प्यार मरुभूमी, पोलर रिजन, धुर्वे परदेश, मौन्टेंस, पहाड और बाटर और जल बोथ फ्रेश वाचर और ओसिन्स जिसमें मीठे जल और समुद्र आते हैं प्यारे बच्चों, अब हम फोरेस्ट के बारे में देखेंगे कि फोरेस्ट क्या करता है कता ये फोरेस्ट is a large area, जंगल जो है एक बिस्तर छेतर है, that is covered, जो क्या है, घिरा हुआ है किसे घिरा हुआ है, by plants, पौधों से, and trees, और किसे पेडों से फोरेस्ट प्रोवाइट सेल्ट, फोरेस्ट जो है, जानवरों को आवास प्रदान करता है to a large variety of animals, बहुत सारे जानवरों को ये large variety of, यानि एक से अधिक, यानि बहुत सारे जानवरों को वो क्या करती है शेल्टर आश्रे प्रदान करती है, animals such as lion, जानवर, जैसे सीर, tiger, bear, and bats, live in caves कहता है, जानवर, जैसे lion हो गया, tiger हो गया, bear यानि भालू हो गया, bats यानि चमगादर हो गया, जो कहां रहते हैं, प्यारे बच्चों, गुफाओं में रहते हैं कहता है, animals such as monkey, जानवर, जैसे बंदर, and birds, live on trees, कहता है, जानवर, जैसे बंदर, और पक्ची जो है, वो कहां रहते हैं, पेडों पर रहते हैं rabbits, snakes, rats, and earth bombs, live in burrow in the ground, कहता है, खर्गोस, सांप, चुहा, और केचुआ, वो क्या करते हैं, प्यारे बच्चों, जमीन में, गढ़्धा खुदकर, या बील बना कर रहते हैं अब है, desert के बारे में जानेंगे, कि desert क्या है, कहता है, desert is a dry and sandy reason, which receives very little rainfall, कहता है, एक desert जो है, प्यारे बच्चों, यानि, मरु अस्थल, मरु भूमी, जो है, एक सूखा छेत्र है, बलवाही छेत्र है, which, जहां, receives very little rainfall, यानि, बहुत ही, कम मात्रा में वर्षा होती है, animals that live in deserts, कहता है, जो जानवर रहते हैं, कहां रहते हैं, मरु भूमी में, have a special adaptive fisher to survive in the hot and dry climate, कहता है, उनके पास खास परकार की छंता होती है, खास परकार की अनुकूलन होती है, जो उन्हें जीने के लिए, क्या करती है, अनुकूलित करती है, गर्म और सूखे छेत्रों में, climate, यानि hot or dry, यानि गर्म और सूखे छेत्रों में रहने के लिए, जिन्दा रहने के लिए, उन्हें क्या करती है, सक्षम बनाती है, some animals, कुछी जानवर, that live in deserts, stay cool during the day, कहता है, कुछी जानवर, जो निवास करते हैं, कहां निवास करते हैं, deserts, मरु भूमी में, stay cooling during the day, दी करते हैं, नीची की और गड़ा खोड़ते हैं, कहता है, other desert animals, कहता है, दूसरे जो मरुष्थलिये जानवर हैं, have thick skin to a wide water loss through sweat, कहता है, उसके पास क्या होते हैं, चमड़ी जो होती है, सक्त होती है, to a wide water loss, ताकि उसे क्या हो सके, बचा जा सके, किस से बचा सके, जल की हानी से, यानि जल की जो छती है, उसे रोका जा सके, जो हपसेने के द्वारा बाहर निकलती है, अब polar region and mountains, कहता है, polar region and high mountains on the earth are covered with snow and are extremely cold, polar region, धुर्विय पर्दिश and high mountains और उचे परवत on the earth, पिर्थवी पर, और covered, वो क्या है, अच्छा दित है, यानि उपर से धके हुए है, किस से धके हुए है, प्यारे बच्चो, with snow, किस के साथ, बर्प के साथ, and are extremely cold, और वो क्या है, काफी ठंधा है, करता एनिमल सेच जानवर, जैसे polar bear, धुर्विय भालू, हाब ठीक फर, उसके उपर क्या होती है, मोठी चमड़ी होती है, प्यारे बच्चो, मैंने फर के बारे में बता रखा था, दिसपार्शल में भी, फर क्या होता है, जैनवरों के सरीर का बाहे तोचा होता है, जिसके उपर लंबे लंबे बाल निकले होते हैं, वही का राइनिमल सेच पुलवियर, हाथ ठीक फो, and layer of fat beneath their skin, which keep them warm, वही काता है कि धुर्बिय परदेश में रहने वाले जो धुर्बिय भालू होते हैं, उनके बाहे तोचा के नीचे, यानि उसके जो फर है, उसके नीचे बसा की, fat की एक परत होती है, जो उन्हें क्या करती है, प्यारे बच्चों, गर्म रखती है, penguins, seals and walruses are found in polar region, ये सार कता ओसन is a huge salt water body that covers two-thirds of the earth's surface, कता ओसन is a huge salt water, हमारा जो समुद्र है, जो महासागर है, वो क्या है, वो कभर करता है, two-thirds of the earth, यानि पित्थवी के two-thirds हिसे को, it is the world's largest habitat, ये जो है, संसार का सबसे बड़ा आवास है, ये large variety of fishes, इसमें कई परकार की मचलियां पाय जाते हैं, whales, octopus and jellyfish, are some aquatic creatures for innocents, कहता है, whales, octopus and jellyfish, ऐसे कुछ जलिये प्रानी हैं, ये जलिये जीव हैं, जो पाये जाते हैं, ओसे इन में, प्यारे बच्चों, aquatic animals किसे कहते हैं, मैं थोड़ा सा इस पर बता दू, aquatic animals वैसे जानवर कहलाते हैं, जो जल में निवास करते हैं, अब है, fresh water, कता rivers, lakes, ponds, etc, are example of fresh water habitats, कता है, नदियां, जील, तालाब, उदाहरन हैं, किसके उदाहरन हैं, fresh water habitat के, यानि मीठे जल के, आवास के animals, जानवर जैसे मचलियां, स्रेंफ, क्रोकोडाइल, और फानिन, fresh water, ये सारे के सारे कहां पाये जाते हैं, प्यारे बच्चों, fresh water में पाये जाते हैं, अब हम लोग, प्यारे बच्चों, body covering के बारे में जानेंगे, जानवरों के, सरीर के जो उपर के कबच होते हैं, उसके बारे में जानेंगे, कहता है, animals have different type of body covering, जानवरों के, अलग-अलग परकार के, body के उपर जो हैं, उनके, कबर होते हैं, यानि आबरन होते हैं, body covering, help them to live and survive a particular habitat, कहता है, जानवरों के जो cover है, उनके जो आबरन है, वो उन्हें क्या करते हैं, मदद करते हैं, जीवन जीने में, और survive करने में, particular habitat, उनके अलग-अलग, अपने अपने आवास में, जीने में उन्हें क्या करती है, सरीर का जो बाहियावरन है, वो उसे क्या करता है, प्यरे ब जो सरीर होते हैं, वो covered होते हैं, आवरित होते हैं, किस से आवरित होते हैं, skills से आवरित होते हैं, which prevent water loss from their body, जो क्या करती है, उसके सरीर से जल की छती को, यानी जल की जो हानी होती है, वो कम करती है, fishes are covered with waterproof overlapping scales, फीसिस यानि मश्लियां जो है वो बाटरप्रूफ ओवरलापिंग स्केल से यानि सल्क से वो क्या होती है धकी हुई होती है सेल के बारे में जानेंगे करता है बाड़ी आफ एनिमल्स करता है सजानवरों के सरीर जिसे टर्टॉइज हो गया अशनेल, कच्छवा and टर्टल are covered with a hard sale वो किस से घिरा हुआ होता है एक hard कबच से आवरित होता है जो बना हुआ होता है प्यारे बच्चों कल्सियम कार्वोनीट का ध्यान रखेगा प्यारे बच्चों आपसे एकजाम में यह पूछ लिया जा सकता है कि आप बताएं टर्टॉइज, स्नेल, टर्टल के जो सेल हैं वो किस चीज के बने होते हैं तो कल्सियम कार्वोनीट के बने होते हैं which protect them from any danger जो उन्हीं किसी भी खत्रे से बचाती है, when these animals, करता है when these animals sense करता है जब इन जानवरों का जो sense है यानि इंद्रियां हैं वो danger यानि खत्रे का आभास करती है they withdraw their head and fit to the cell तो यह क्या करता है अपने head को यानि सर को और fit को यानि पैर को अपने cell के अंदर कबच के अंदर छुपा लेता है करता if you touch a snail gently करता यदि आहिस्ता से धीरे धीरे तुम किसी a snail को touch करोगे you will see तो तुम देख सकोगे how it withdraws वो कैसे its body into its cell करता है तो तुम देख सके हुए कि कैसे वो अपने सरीर को उसके अंदर बंद करता है अब हैं प्यारे बच्चों फर के बारे में जानेंगे कि फर क्या होता है करता है the warrior of animal such as करता है जान बरों के सरीर जैसे भेर हो गया भालू हो गया और कवरड भी फर होती है वो फर से उपर मैंने जान बरों के जैसे सीप हो गया, बियर हो गया, इसके सरीर के जो उपर तोचा होते हैं, जिस पे लंबे-लंबे बाल निकले होते हैं, उसी को प्यारे बच्चों फर्क करते हैं, that protects them from coal and rain, जो इन्हें ठंडे से और वर्सा से क्या करता है, बचाता है. फिदर्स, कता है, words are covered with feeders which help them in their flight, कता है, words पर्छियां जो होती है, वह भी covered होती है, किसे, फिदर्स से, पंखों से, which help them, जो उन्हें मदद करती है, किस में, फ्लाइट करने में, उन्हें में, फिदर्स also keep their worries light and protect them from coal, कता है, फिदर्स जो है, उसके सरी को हलका बनाती है, and protect them, और उसे क्या करते हैं, प्यारे बच्चों, प्रोटेक्ट करते हैं, क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, किस से, cold से, अब हम लोग, प्यारे बच्चों, अगले, eating habits and animals के बारे में जानेंगे, कि जानवरों के खाने के आधार पर जो बरगी करत किया गया है, जो बरगी करन किया गया है, वो कैसे कैसे किया गया है, कहता है, all living things need food, जितने भी जिवित जीव हैं, प्यारे बच्चों, उन्हें किस की अब सकता होती है, फूड की होती है, कहता है, to get energy, उर्जा प्राप्त करने के लिए, to grow, ताकि वो बिकास कर सके, stay healthy, स्वस्त रह सके, प्यारे बच्चों, जितनी भी जिवित जीव हैं, सभी को भोजन किया अब सकता होती है, ताकि उन्हें उर्जा मिल सके, एनर्जी मिल सके, वो किस लिए, ताकि वो दिकास कर सके, और स्वयम स्वस्त रह सके, different animals eat different kinds of food, कहता है, अलग-अलग जानवर, अलग-अलग प्रकार के भोजन करते हैं, based on their food habits, उनके भोजन के आधार, यानि उनके भोजन खाने के आधार पर, animals can be divided into three types, जानवरों को मुखी रूप से तीन प्रकार में, तीन रूपो में बाटा गया है, खार्वी भोरस, कार्णी भोरस, ओम्नी भोरस, प्यारे बच्चों, यह जो बाग क्या है, इसमें कहा गया है, कि जितने भी जीवित जीव हैं, सभी को भोजन के आधार सकता होती है, ताकि उन्हें उर्जा मिल सके, और उस उर्जा से वो क्या करें, गु भोजन करने के आधार पर तीन रूपों में बाटा गया है सबसे पहले हार्वी भोरस फिर कार्णी भोरस फिर ओम्नी भोरस अब हम एके करके इनके बारे में जानेंगे कि क्या हार्वी भोरस कार्णी भोरस ओम्नी भोरस कैसे है उसके बारे में कहता है plant eating animals are called herbivores, आपने देखा होगा plant eating animals कहने का मतलब जो पौधों को खाकर अपना जीवन बेतीत करते हों हम उन्हें herbivores, यानि साखिये, plant eating, पौधों को खाने वाले जानवर क्या कहलाते हैं, herbivores कहलाते हैं, आपने देखा होगा आपके घर में बक्री होगी, गाय होगी बगल में अगर घोड़ा भी हो, तो वो क्या करते हैं गहास खाते हैं और जिराफ, they have sap and front teeth incisors करता है, इनके जो आगे के sharp teeth होते हैं, जिने हम लोग क्या करते हैं, incisors करते हैं for waiting, वो क्या करता है, कातने का काम करता है broad and strong back teeth molars, और उसके जो back teeth होते हैं, जो broad होते हैं, चोड़े होते हैं और strong होते हैं, मजबूत होते हैं जिने molars से मलोग करते हैं for grinding food, वो भोजन को पीछने का काम करती है तो प्यारे बच्चों, आप से पूश लिया जाएगा, कि define some points, जिसमें हर्वी भोरस अगर दिया हो, तो आप क्या लिखोगे plant sitting animals, और call हर्वी भोरस, और example के स्वरूप उसमें आप लिखोगे cow, goat, horse, giraffe अब हम लोग चलते हैं अगले point, कार्णी भोरस की तरफ कार्णी भोरस की से कहेंगे हम लोग कहता है place sitting animals, यानि मांस का भक्षन करने वाला मांस को खाने वाला जानवर आरकॉल कार्णी भोरस अच्छा प्यारे बच्चों, जो जानवर सिर्फ मांस को खाएना हम उसे कार्णी भोरस कहेंगे they have soft pointed canine teeth इनके पास नुकीले pointed teeth होते हैं for tearing place ताकि वो फार चीर सके किसको मांस को वो फार चीर करें एक्जामपल उदारन की आधार पर lion, tiger, cat and wolf प्यारे बच्चों कार्णी भोरस में इतना ही अब हम लोग ओमनी भोरस में देखेंगे कि ओमनी भोरस किसे कहते हैं ओमनी भोरस some animals it plays of other animals करता है कुछ जानवर जो है दूसरे जानवरों के मांस को खाते हैं आलजबे लाइफ प्लांट और तो और पौधे को भी वो खाते हैं दे आर कॉल्ड ओमनी भोरस हम इन्हें ओमनी भोरस कहते हैं उदारन के लिए human beings मान भीये परानी मान साहरी भी होता है मान साहरी भी होता है तो दोनों को मिलाकर सरवाहरी जो सब कुछ खाए बियर एंड क्रोव और कववा अब है movement in animals movement move करना कोई भी जीव एक जगह से दूसरे जगह move करता है तो हम उसे उसका movement कहते हैं तो जानवर जो है किस परकार से movement करता है किस परकार से वह एक अस्थान से दूसरे अस्थान को जाता है कता है Animals have different types of body parts of limbs for movement कता जानवरों के पास अलग-अलग परकार के body parts होते हैं movement के लिए ताकि वह move कर सके एक अस्थान से दूसरे अस्थान को जा सके They have different way of moving from one place to another place करता है यह अलग-अलग तरीकों से एक अस्तान से दूसरे अर्थान को जाते हैं insects insects मतलब कीट पतंगा छोटे-छोटे करता है all insects are six legs जितने भी insects हैं सभी के पास कितने six legs होते हैं most insects use their legs to move insects like ants and cockroach crawl on their legs करता है कि अधिकांस insects most insects अधिकांस कीट जो है use करते हैं अपने पैरों को move करने के लिए insects like ants यानि चीटी and cockroach crawl on their legs वो अपनी legs के द्वारा क्या करते हैं एक अस्तान से दूसरे अस्तान को move करते हैं water insects जलिये insects जो होते हैं like the water boots man use their legs as ores to paddle and swim वो अपने पैर का परियोग करते हैं ores की भाती पतवार की भाती paddle और swim करने के लिए some insects like butterfly, bees and housefly have one or two pair of wings to fly करता है कुछ insects के पास जैसे butterfly, bees and housefly have one or two pair of wings उनके पास एक या दो जोड़ी क्या होती है wings होती है, पंखे होती है ताकि वो उड़ सके करते हैं